दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GS Vision Academy पर। तो cg prayogshala तकनीशियन और सहायक भर्ती परीक्षा में सम्मिलित होने वाले सभी अभ्यर्थियों को शुभकामनाओं के साथ ये हमारा मैथा मैराथन प्रैक्टिस सेट छठवें नंबर का होगा। पांच प्रैक्टिस सेट हमने कर लिया है। वीडियो का प्लेलिस्ट बना दिया हूँ मैं। प्लेलिस्ट में जा कर के छात्र आपके जो तकनीशियन और सहायक भर्ती परीक्षा 2024-25 उसमें आप पूरे वीडियो देख सकते हैं और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी आपको मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले चैनल में पहली बार जुड़े हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ऑल जरूर प्रेस कर लें ताकि आगामी एग्जाम छात्रावास अधीक्षक का भी जीके जीएस और प्रैक्टिस आप हमारे चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। देखिए केस पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। इससे पहले मैं एक महत्वपूर्ण चीज़ बता दूं, प्रैक्टिस सेट ध्यान से सुनिएगा। प्रैक्टिस सेट जो पाँचवें नंबर का आया है उसमें थर्टी वन नंबर का क्वेश्चन था, सूर्यताप जो है मापा जाता है सूर्य का ताप, तो उसमें बोलोमीटर जल्दी जल्दी में बोल दिया गया था, वो बोलोमीटर नहीं है, उसे करेक्शन कर लेंगे। प्रैक्टिस सेट पाँचवें का इकतीसवें नंबर का क्वेश्चन ध्यान रखिएगा, सूर्यताप किससे मापा जाता है तो पायरोमीटर, उसका आंसर आएगा पायरोमीटर। कंफ्यूज नहीं होइएगा। आपको जो भी हमारे चैनल में गलती से या जल्दी में बोल दिया जाता है उसे अगले वीडियो में सुधार कराया जाता है, तो आप निश्चिंत रहें। और ये प्रैक्टिस सेट बहुत ही महत्वपूर्ण होगा, अंतिम में अच्छा क्वेश्चन आपको मिलेगा। तो चलिए पहला क्वेश्चन है, केस नली में पारा की सतह खाली स्थान रहता है, तो दबा हुआ, हल्का ऊपर, उभरा हुआ, केवल चिन्हित। तो केस नली में पारा की जो सतह होता है वो उभरा हुआ होता है। सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। आप अपना भी तैयारी जरूर जांचें इस प्रैक्टिस सेट के माध्यम से कि कितने आपने तैयारी की है। आपेक्षिक घनत्व को मापा जाता है, तो देखिए hygrometer, hydrometer, Richter scale, Pascal. तो हाइग्रो हाइड्रोमीटर द्वारा आपेक्षिक घनत्व को मापा जाता है, तो बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। तीसरे नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, जब कोई वस्तु किसी द्रव में पूरी तरह डुबाया जाता है तो उसके भार में कमी का एहसास होता है, यह सिद्धांत है। तो देखिए पास्कल का नियम, लैमार्क का सिद्धांत, आर्किमिडीज का सिद्धांत, कोई नहीं। तो सही आंसर होगा आर्किमिडीज का सिद्धांत। चलिए चौथे नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। अब जो है कोशिश की जाएगी कि शाम को भी आपको वीडियो प्रोवाइड कराया जाएगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर 2023 का ये भी बता दूं मैं, जल्द ही ये आने वाला है, ध्यान रखिएगा। 2023 का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो टीचर भर्ती, असिस्टेंट टीचर और टीचर भर्ती में जो पूछा गया था Science और कंप्यूटर का, वो दोनों हम करेंगे। वो बहुत फ़ायदा होगा आपका, इन्वायरमेंट भी है आपके सिलेबस में, वो उस पेपर से कवर हो जाएगा। तो चलिए चौथे नंबर है, दाब एक खाली स्थान है। तो दाब एक सदिश राशि, लंबा फलक, अदिश राशि, कोई नहीं। तो दाब एक अदिश राशि है, सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। तो सदिश राशि और अदिश राशि से क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए इस क्वेश्चन को शामिल किया गया है। आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा कौन कौन सा सदिश है और कौन कौन सा अदिश है। निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है? डायनेमो, विद्युत सेल, विद्युत बल्ब, विद्युत मोटर। ये क्वेश्चन बार बार इसलिए किया जा रहा है क्योंकि बहुत बार पूछा गया है और ये इस ये अलग टाइप का है इस बार का, क्योंकि विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कौन सा परिवर्तित करता है तो विद्युत मोटर करता है। फाइव का डी करेक्ट आंसर है। और कुछ चीज़ें हैं उसे याद रखना है आपको। विद्युत बल्ब का क्या काम है तो विद्युत ऊर्जा को प्रकाश वह ऊष्मा ऊर्जा में परिवर्तित करता है। ये ध्यान रखिएगा, याद रखना है आपको, क्योंकि ये इस संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में। विद्युत सेल जो है रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। डायनेमो को तो हमने क्वेश्चन कर लिया है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। तो ये इंपॉर्टेंट था, इतना इस क्वेश्चन से संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट था। दूध से मक्खन निकालने की मशीन किस सिद्धांत पर कार्य करती है? अभिकेंद्रीय बल, संवेग का सिद्धांत, अपकेंद्रीय बल, कोई नहीं। तो सही आंसर होगा अपकेंद्रीय बल पर कार्य करती है, तो सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। चलिए सातवें नंबर का क्वेश्चन है, हाइड्रोलिक लिफ्ट किस नियम पर आधारित है? तो देखिए हाइड्रोलिक लिफ्ट आर्किमिडीज का नियम, न्यूटन का सिद्धांत, पास्कल का नियम, कोई नहीं। तो ये हाइड्रोलिक लिफ्ट जो है ये पास्कल का नियम है, नियम पर आधारित है। तो सेवन का सी करेक्ट आंसर होगा। आठवें नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, घुलनशील नमक मिलने पर या मिलाने पर जल का पृष्ठ तनाव होता है, घट जाता है, बढ़ जाता है, शून्य हो जाता है, स्थिर रहता है। तो देखिए घुलनशील नमक अगर जल में बनाया मिलाया जाता है तो पृष्ठ तनाव बढ़ जाता है। बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नौवें नंबर का क्वेश्चन है, स्याही को शीघ्र सोख लेना किससे संबंधित है? ये एकदम सिंपल क्वेश्चन है। तो ये ऑप्शन दिया है, चार ऑप्शन पढ़ लीजिएगा। अगर ऑप्शन में आंसर नहीं मिलता है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके इसका आंसर आपको बताना है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ईजी भी है, आप सभी जानते हैं। तो नब्बे का क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। दसवें नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, एक स्वतंत्र रूप से निलंबित चुंबक हमेशा किस दिशा में संरेखित होता है? तो ये खाली स्थान है, खाली स्थान दिशा में संरेखित होता है। तो दसवें का उत्तर पूर्व, पूर्व पश्चिम, उत्तर दक्षिण, कोई नहीं। सही आंसर होगा उत्तर दक्षिण। तो टेन का सी करेक्ट आंसर है। अब देखिए पृथ्वी के चुंबक का दक्षिणी ध्रुव भौगोलिक उत्तर में है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि यह निलंबित चुंबक है के उत्तरी ध्रुव को आकर्षित करता है। ये फैक्ट आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, केपलर का नियम क्षेत्रीय वेग, क्षेत्रीय वेग स्थिरांक है किस संरक्षण नियम के बराबर है? तो देखिए ग्यारहवें नंबर का क्वेश्चन, ऊर्जा, कोणीय संवेग, रैखिक संवेग, कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर होगा आपका कोणीय संवेग। कोणीय संयोग, संवेग जो है किसी भी घूर्णन निकाय का गुणधर्म है जो जड़त्व आघूर्ण और कोणीय वेग का गुणनफल होता है, ये ध्यान रखिएगा। तो चलिए बारहवें नंबर का क्वेश्चन में चलते हैं। हवा में ध्वनि का वेग 332 मीटर प्रति सेकंड के रूप में लिया जाता है। यदि गैस का दबाव दोगुना हो जाता है तो हवा में ध्वनि का वेग क्या होगा? तो बारहवें नंबर का क्वेश्चन देखिए, छः सौ चौंसठ एम एस मीटर प्रति सेकंड, तीन सौ बत्तीस, नौ सौ अट्ठाईस, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो सही आंसर होगा 332 मीटर प्रति सेकंड, बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। चलिए तेरहवें नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, परमाणु रिएक्टर में नियंत्रक छड़ किसके बने होते हैं? यूरेनियम, ग्रेफाइट, कैडमियम, उपर्युक्त सभी। तो सही आंसर होगा ये जो है परमाणु रिएक्टर में नियंत्रक जो छड़ होता है ये कैडमियम के बने होते हैं। तो सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अब इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं इस क्वेश्चन से संबंधित और भी जो एग्जाम में आपके पूछे जा सकते हैं।
कैडमियम धातु में परमाणु अवशोषित करने की क्षमता होती है, ध्यान रखिएगा। कैडमियम को नियंत्रक छड़ के रूप में इसलिए उपयोग किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या एक आइसोकोरिक प्रक्रिया के पॉलीट्रोपिक सूचकांक का प्रतिनिधित्व करता है? चौदहवां नंबर का क्वेश्चन। तो ये दो अनुपात एक अनुपात पाँच, तीन point five, two point one, one point five इस तरह से दिया है, तो ये अनंत आएगा। डी जो है करेक्ट आंसर होगा। चलिए पंद्रहवें नंबर का, प्रकाश तरंगे किस प्रकार की तरंगे होती है? अनुदैर्ध्य तरंग, अनुप्रस्थ तरंग, ए और बी दोनों और कोई नहीं। तो ये अनुप्रस्थ तरंग होती है, बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अनुप्रस्थ तरंगे वह तरंग है जिसमें कणों की गति ऊर्जा की गति के लिए समकोण पर होती है, अनुप्रस्थ तरंग कहलाती है। प्रकाश अनुप्रस्थ तरंग का एक उदाहरण है। तो ये आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट इस क्वेश्चन के साथ याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि दिन की अपेक्षा रात में अधिक दूरी में पड़ता है, क्यों? प्रतिध्वनि के कारण, अनुनाद के कारण, ध्वनि में अपवर्तन के कारण, कोई नहीं। तो सही आंसर क्या होगा? ये जो है किसके कारण होता है? तो ध्वनि के अपवर्तन के कारण। सोलह का सी जो है करेक्ट आंसर है। सत्रहवें नंबर क्वेश्चन देखते हैं, ठोस में ऊष्मा का संचरण किस विधि द्वारा होता है? संवहन, विशिष्ट ऊष्मा, चालन विधि और कोई नहीं। तो सही आंसर होगा ये चालन विधि द्वारा, सी जो है करेक्ट आंसर है। अट्ठारहवें नंबर क्वेश्चन है, वायु व निर्वात में प्रकाश की चाल सबसे अधिक होती है। अट्ठारहवें का तो देखिए दो गुणा टेन, टेन पावर थ्री मीटर प्रति second, four into eleven power two है, ये एक सौ बारह लिखा है, एक्चुअल में मिसप्रिंट है, ये eleven to the power two है और ये थ्री है, three into ten eight, ten power eight है ऐसा। तो ये सी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आपका अट्ठारहवें का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रमा से परावर्तित प्रकाश पृथ्वी तक आने में कितना समय लगता है? तो देखिए ये जो है दो दशमलव दो आठ सेकेंड, एक दशमलव दो आठ सेकेंड, तीन दशमलव एक दो सेकेंड। सही आंसर होगा एक दशमलव दो आठ सेकेंड लगता है, बी करेक्ट आंसर है। बीसवें नंबर क्वेश्चन देखते हैं, अशुद्धि मिलाने से द्रव का क्वथनांक होता है। तो अशुद्धि मिलाने से द्रव का जो क्वथनांक है घटता है, स्थिर रहता है, बढ़ता है, कोई नहीं। सही आंसर होगा अशुद्धि मिलाने से द्रव का जो क्वथनांक है ये क्वथनांक क्या होता है, बढ़ता है। सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इक्कीसवें नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, उत्तल लेंस की क्षमता होती है ऋणात्मक, धनात्मक, ए और बी दोनों, कोई नहीं। तो देखिए इक्कीसवें का क्या होती है, धनात्मक होती है। उत्तल लेंस की जो क्षमता होती है वो धनात्मक होती है, लेकिन अवतल लेंस की जो क्षमता होती है ये ऋणात्मक होती है। ये दोनों आपको याद रखना है। चलिए बाईसवें नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, अवतल लेंस में प्रतिबिंब एफ टू एवं प्रकाशीय केंद्र ओ के बीच बनता है, यह प्रतिबिंब होता है, प्रतिबिंब उल्टा तथा आभासी होता है, प्रतिबिंब सीधा एवं आभासी अनंत होता है, प्रतिबिंब सीधा तथा आभासी एवं वस्तु से छोटा होता है। तो बिल्कुल सही, सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है।
चलिए तेईसवें नंबर का क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा आंतरिक परावर्तन से संबंधित है? रेगिस्तान में मरीचिका का बनना, हीरा का चमकना, जल में पड़ी परख नली का चमकना, उपर्युक्त सभी। तो देखिए इस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, उपर्युक्त सभी होगा, डी करेक्ट आंसर है यहाँ पे। चलिए चौबीसवें नंबर क्वेश्चन देखते हैं, थायरॉक्सिन के कार्य के संबंध में सही कथन है। यह कोशिका श्वसन की गति को तीव्र करता है, श्वसन में ऐसा वाला सा होगा, ये पहला। दूसरा, जनन अंगों के सामान्य कार्य इन्हीं के सक्रियता पर आधारित है। और तीसरा है ए और बी दोनों, तो बिल्कुल ये ए भी सही है और बी भी सही है, तो सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा चौबीसवें का। चलिए पच्चीसवें नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, मनुष्य के मस्तिष्क का वजन होता है पच्चीस सौ ग्राम, अट्ठारह सौ ग्राम, इक्कीस सौ ग्राम, चौदह सौ ग्राम। कई पुस्तकों में लगभग तेरह सौ पचास ग्राम लगभग ऐसा दिया होता है, तेरह सौ इस तरह से, तो ये लगभग कितना आएगा, चौदह सौ ग्राम। आंसर जो ऑप्शन है उसके हिसाब से लेना है हमको, तो डी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा पच्चीसवें का। छब्बीसवें नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, मांसपेशी और अस्थि के जोड़ को कहते हैं फीमर, स्टेप्स, टेंडन और कोई नहीं। तो सही आंसर होगा मांसपेशी और अस्थि के जोड़ को टेंडन कहते हैं। क्या कहते हैं? टेंडन। तो सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। सत्ताईसवें नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, अंतःस्रावी ग्रंथि में स्राव होता है, एंजाइम, प्रोटीन, हार्मोन, कोई नहीं। तो देखिए सत्ताईसवें का हार्मोन होता है। अंतःस्रावी जो ग्रंथि है इसमें स्राव किसका होता है? स्राव तो ये हार्मोन का होता है। सत्ताईस का सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। बाह्य स्रावी ग्रंथियों में एंजाइम का स्राव होता है और अंतः अंतःस्रावी ग्रंथियों में हार्मोन का होता है। ये दोनों फैक्ट आपको याद रखना है। अट्ठाईसवें नंबर का क्वेश्चन है, लड़ो और उड़ो हार्मोन किस ग्रंथि से निकलता है? अट्ठाईसवां, थाइमस ग्रंथि, जनन ग्रंथि, मेडुला और अधिवृक्क ग्रंथि। तो ये लड़ो और उड़ो हार्मोन अधिवृक्क ग्रंथि से स्रावित होता है। तो डी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा अट्ठाईसवें का। उनतीसवें नंबर का देखते हैं, कवकों के अध्ययन किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? फाइकोलॉजी, एंथोलॉजी, माइकोलॉजी और ओपियोलॉजी। तो सही आंसर क्या होगा? ये माइकोलॉजी के अंतर्गत कवकों का अध्ययन किया जाता है। और कुछ भी और कुछ इंपॉर्टेंट विज्ञान की शाखाएं जिसके अंतर्गत अध्ययन किया जाता है, ये सारे आप ध्यान रखेंगे क्योंकि सही जोड़ी मिलान में ये पूछा जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एपीकल्चर में मधुमक्खी पालन का अध्ययन किया जाता है, ध्यान रखेंगे किसमें? एपीकल्चर। चलिए अगला देखते हैं, पिसीकल्चर में मत्स्य पालन का अध्ययन किया जाता है और एंथो एंथोलॉजी में पुष्पों का अध्ययन, पोमोलॉजी फलों के अध्ययन से संबंधित है, इसमें अध्ययन किया जाता है। एंटोमोलॉजी में कीटों का अध्ययन किया जाता है। तो ये सारे फैक्ट आपको इसके साथ साथ याद रखना है। माइटोकॉन्ड्रिया विभाजित होती है थर्टी का, तो केंद्रक विखंडन ए और बी दोनों कोई नहीं, तो माइटोकॉन्ड्रिया विखंडन द्वारा विभाजित होती है। थर्टी का बी करेक्ट आंसर है। इकतीसवें नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, प्रोटीन की फैक्ट्री किसे कहा जाता है? प्रोटीन की फैक्ट्री माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम, राइबोसोम, कोई नहीं। तो देखिए ये राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है और राइबोसोम से संबंधित कुछ और महत्वपूर्ण तथ्य है जिसे हमें याद रखना है। राइबोसोम राइबोन्यूक्लिक एसिड नामक अम्ल व प्रोटीन की बनी होती है। किससे? राइबोन्यूक्लिक एसिड, ये याद रखिएगा, और अम्ल नामक प्रोटीन, नामक अम्ल और प्रोटीन की बनी होती है। प्रोटीन संश्लेषण के लिए यह उपयुक्त स्थान प्रदान करती है, इसलिए इसे प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है। और उन्नीस सौ अंठावन में रॉबर्ट ने इसका नामकरण किया था, ये भी आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बत्तीसवें नंबर का, गाजर में पाया जाता है lycopene, vitamin sorry vitamin, carotene, उपर्युक्त सभी। तो सही आंसर क्या होगा? इसमें कैरोटीन पाया जाता है और ये वर्णी लवक के अंतर्गत आता है कैरोटीन के। कुछ अन्य भी उदाहरण जैसे टमाटर में लाइकोपिन और चुकंदर में बीटानिन पाया जाता है। तो ये दोनों चीज़ भी याद रखिएगा क्योंकि क्वेश्चन किसी तरह से भी बन सकते हैं आपके एग्जाम में और ये क्वेश्चन प्रैक्टिस में हमारे ज़रूर होने चाहिए। चलिए, रेबीज के टीके की खोज किसके द्वारा की गई? ये बहुत ही एकदम इजी क्वेश्चन है, लेकिन बार बार ये एग्जाम में पूछा गया इसलिए शामिल किया गया है। एरनबर्गन, लियोन हॉक, लियोन हॉक और लेमार्क, लुई पाश्चर। तो लुई पाश्चर ने रेबीज के टीके की खोज की थी, आप सभी को पता है, और इसने दूध के पाश्चराइजेशन की भी खोज की थी, दूध के पाश्चराइजेशन का भी प्रयोग इन्होंने बताया था। तो देखिए तैंतीस का जो है डी जो है करेक्ट आंसर होगा। चौंतीसवें नंबर क्वेश्चन देखते हैं, पानी की स्थायी कठोरता दूर करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त कौन सा है? तो देखिए hydro hydrogen peroxide, potassium chloride, calcium carbonate, कोई नहीं। तो सही आंसर क्या होगा? पोटेशियम क्लोराइड पानी की स्थायी कठोरता को दूर करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है। और परम्यूटेट विधि द्वारा भी जल की स्थायी कठोरता को दूर की जाती है, ये दोनों ध्यान रखिएगा। अगर ये दोनों ऑप्शन आता है तो दोनों आएगा, इस दोनों में से एक ऑप्शन रहता है तो दोनों में से एक आएगा। मोती की रासायनिक संरचना है। अब देखिए मोती की रासायनिक संरचना क्या है, थर्टी फाइव नंबर का क्वेश्चन है। तो ये monazite, iron oxide, calcium carbonate, कोई नहीं। तो मोती की रासायनिक संरचना कैल्शियम कार्बोनेट है, तो सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा थर्टी फाइव का। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन देखते हैं, लहसुन में गंध किसकी उपस्थिति के कारण होती है? कार्बन डाइऑक्साइड, ब्रोमाइड, पोटेशियम, कोई नहीं। तो लहसुन में जो गंध होती है, लहसुन या प्याज में, वो पोटेशियम के कारण, पोटेशियम की उपस्थिति के कारण होता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। सी करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे थर्टी सिक्स का। अब थर्टी सेवन नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, मोबाइल फ़ोन की बैटरी में किस धातु का प्रयोग किया जाता है? लिथियम, कैडमियम, सिलिकॉन, कोई नहीं। तो थर्टी सेवन का सही आंसर होगा लिथियम का। मोबाइल की, मोबाइल फ़ोन की बैटरी में लिथियम का प्रयोग किया जाता है, थर्टी सेवन का ए। चलिए अगला क्वेश्चन है, कौन सी धातु कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाया जाता है? थर्टी एट देखिए, सेलेनियम, साइटोक्रोम, जियोलाइट, गैलियम। तो सही आंसर क्या होगा थर्टी एट का? ये गैलियम, डी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। गैलियम जो है धा, धातु जो होता है वो जो है कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाया जाता है। उनचालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, विद्युत धारा का सर्वोत्तम चालक है। तो देखिए विद्युत धारा का सर्वोत्तम चालक कौन सा है? एल्यूमिनियम, चांदी, तांबा और पीतल। तो सही आंसर होगा, सर्वोत्तम पूछ रहे हैं तो चांदी आएगा और चांदी के बाद तांबा है, ये ध्यान रखिएगा। तो सी मतलब करेक्ट आंसर बी होगा, लेकिन अगर क्रम पूछता है तो चांदी के बाद ही आएगा तांबा।
चलिए उसके बाद एल्यूमिनियम। फिर चालीस नंबर क्वेश्चन है, आतिशबाजी के दौरान हरा रंग, हर हो गया है, हरा कर लेंगे, हरा रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो देखिए मिस प्रिंट रहता है, कभी-कभी प्रिंटिंग में समस्या रहता है, उसे सुधार करके पढ़ें यहाँ पे छोटी मोटी चीज़ें। और एक चीज़ और बता दूं मैं कि ये प्रैक्टिस सेट है, मान लीजिए जल्दी में कुछ आंसर दूसरा बोल दिया जाता है तो आप करेक्ट कर लें उसे, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि डिटेल करते समय ये सारे चीज़ हम देखते हैं और आप जो है उसे करेक्ट करके आप आंसर बता सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं और उससे अगले वीडियो में ज़रूर सुधार दिया जाएगा। वैसे आपको प्रमाणिक रूप से सारे आंसर सही बताया जाता है, कभी गलती के कारण से एक आध क्वेश्चन हो जाता है आगे पीछे जल्दी में। आतिशबाजी के दौरान हरा रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? बेरियम, स्ट्रोसियम, ए और बी दोनों, कोई नहीं। तो किसकी उपस्थिति के कारण होता है? बेरियम की उपस्थिति के कारण होता है। बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और पूछा गया है बार बार, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जितने फोर्टी किए हैं। और सिंदूर बनाने में उपयोग होता है, ये चार ऑप्शन है, lead oxide, mercury, zinc sulphide, कोई नहीं। तो जो आंसर है उस आंसर को पूरा लिख करके दें आप कमेंट सेक्शन में, क्योंकि आप जब लिखते हैं तो पूरा याद रहता है। और हमने पांच और प्रैक्टिस सेट किया है, उसे भी जा करके आप जरूर देख लीजिएगा, आपके एग्जाम के लिए बहुत सुनहरा मौका है, अच्छा साबित होगा, क्योंकि आपसे कितने क्वेश्चन बनते हैं ये जरूरी है। और एक चीज़ बता दूं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर 2023 में व्यापम द्वारा जो क्वेश्चन पूछा है व्याप साइंस का, उस क्वेश्चन को हम करने वाले हैं जल्द। और उसके बाद जो है हम करने वाले हैं आपका आ, आ, कंप्यूटर का भी, कंप्यूटर का भी और पर्यावरण का भी मिला हुआ क्वेश्चन पूछा गया है व्यापम 2023 में, करंट है, उसे हम करेंगे जल्द ही। अब वीडियो सुबह शाम या तीन टाइम भी आपको तीन वीडियो भी प्राप्त हो सकता है, तो लगातार तैयार रहें आप लोग। आप सभी को शुभकामनाएं पुनः। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नए प्रैक्टिस के साथ, नए उमंग के साथ। तब तक के लिए thank you, जय हिंद।